अशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मिरे नाम ऐसे धान तक नहीं होता है, अज हम एक बहुत important topic ये बात करने वाले हैं दोस्तों, अभी Sunday को कुछ ऐसा हो गया जो किसी ने नहीं सोचा था, और यहाँ पे जो बहादूर कुर्दिश लोग हैं, उनका साथ अमेर कुर्दिश की सेना है, उन सब को एक एक करके साफ कर देगा, और इस सेना में बहुत बच्चे भी हैं, बताना चाहतों इसमें बच्चे भी हैं, औरते भी औरतों ने भी हतियार लिये हुए हैं, ये कुर्दिश है कौन दोस्तों, और ये टर्की कुर्दिश conflict है क्या, हम बताना जाता हूँ कि अगर इस चीज को नहीं रोका गया, और अगर अमेरिका, ब्रिटेन, यूरोप ने कोई कड़े कदम नहीं उठाए, तो बहुत बड़ी हमारे लिए भी प्रॉब्लम हो जाएगी, हाला कि भारत ने तर्की को कंडम किया है, ठीक है ना, तर्की का जो इ या, तर्की ने पाकिस्तान का सपोर्ट किया था ना, कश्मीर इशू में तर्की ने भारत के उपर भी सवाल उठाए थे, तो भारत ने भी डिप्लोमेटिकली तर्की के सिस्टेप को कंडम किया, हाला कि ये बिल्कुल सही कंडम किया, हर किसी को कंडम करना चाहिए, कि इन फैसरों ने पूरी दुनिया को ऐसी जगा युद्ध के कगार पे लाके खड़ा कर दिया है, ऐसे decisions है उनके, भईया हम तो यही उमीद करेंगे कि अगले सार election हो रहे है और कुछ अच्छा हो अमेरिका में, ठीक है अब समझ लेना इशारा कहा पे है फिलाल हम तर्की-कुर्दिश कॉन्फिक्ट की बात करेंगे, तर्की देख लिजे दोस्तो, यूरोप और एशिया का ब्रिज है, ठीक है ना कुछ पार्ट उसका यूरोप में भी है और एशिया में भी है, तो हम यह देखते है बहुत ही जादा important mighty ottoman empire यही से ही तो start हुआ था ना, याद है कि नहीं, मैंने आपको बताया है मेरा lecture देख लिजेगा, Rise of Islam तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यह है world map में टर्की और इससे लगा हुआ है, सीरिया, फिर यह अरब पैनिसुला है, यह एफरिका है यह पूरा Asia है और यह हमारा भारत है यह पूरा physical map है दोस्तों, ठीक है यह तर्की है, याद रखिएगा, map बहुत देखेंगे हम फिर अब यह तर्की सीरिया देख लिजे ठीक है, यह तर्की है तर्की का border लगता है सीरिया से ठीक है, अगल बगल भी बहुत सारे देश है सीरिया के बगल में इराक है, ठीक है अरब है, यह सब फिर यह बहुत ही जबरदस्त map है जो आपको, आपकी जो downcers को clear कर देगा, यह देख लिजे दोस्तों, तर्की आपने देख लिया ठीक, अब यह सीरिया के पास आ जाईए फिर से, यह टर्की, यह सीरिया अगल बगल देशों को देखिए सीरिया में क्या चल रहा है इस वक्त, थोड़ा सा flashback में चलते हैं बात है दोस्तों, 2010 की 18 दिसंबर 2010, क्या हुआ था Arab Spring के शुरुआत हो गई थी क्या हुआ था मोहमद बुआजीजी नाम का एक सबजी वाला था पुलिस उससे रिश्वत मांगती थी तुनीश्या में अपने उपर उसने तेल छड़क के आग लगा ली मर गया वो वो जो आग है, वो ऐसी फैली इतनी बुरी तरीके से फैली कि उसने पूरे अरब पिनिंसुला और एशिया की काफी देशों को और नौर्थ अफरीका के कुछ देशों को अपने चपेट में ले लिया ठीक है रातो रात यहाँ पे देशों में क्रांती आ गई 2010 से यह शुरू हुआ इजिप्ट में भी डेमोक्रेसी आ गई वहाँ पे इतने सालों का रूल था वहाँ पे डिक्टेटर्शिप थी ठीक है इजिप्ट में डेमोक्रेसी आ गई अरब में डेमोक्रेसी आ सकती थी लेकिन अरब की सरकार में उसको पूरी तरीके से दबा दिया यह जो पूरा revolution आया तुनीश्या में रातो राट democracy आ गई कुछ देश तो बहुत अच्छा हुआ हाला कि एजिप्ट में बाद में पूरा जो army है उसने control ले लिया था और वो democracy इस समय खाली वो चेहरा है एक facade है अच्छुली में एजिप्ट में या बहुत सारे देशों में अरब स्प्रिंग 2010 में जो आया है दोस्तों वो democracy के लिए आया हम Middle East जो देख रहे हैं देश हाला कि Middle East आज कल यूज नहीं करते इस terminology को तो वहाँ पे हम देख रहे हैं कि वहाँ जादा तर जो Islamic countries है उनमें democracy नहीं है वो dictatorship है और Africa में भी यही है तो भईये यह democracy के लिए हुआ था कि हमको वो लोग चाहिए जिसको हम लोग चुनके बेजे हैं तो इसके लिए पूरा revolution हुआ था यह Arab Spring की बड़ी लंबी कहानी है कुछ देशों में तो बहुत जैसे तुनीशा में तो रात और रात revolution आ गया बहुत बढ़िया हुआ तुनीशा से ही यह शुरू हुआ था और उसके आस पास फिर इजिप्ट हो गया अरब हो गया सीरिया हो गया यमन हो गया इराक हो गया यह सब जगा फैल गया लेकिन दोस्तों कुछ देशों में यह अभिशाब बन के आया जैसे की सीरिया सीरिया में सिविल वार चालू हो गयी शियावर से सुननी चालू हो गया टेरिस्ट ग्रूप यहाँ पे आ गया आइसिस का इसी समय उधे होता है तो हम सीरिया और टर्की के आज हम बात करने वाले है अब हम इसकी क्यों बात कर रहे हैं जब सीरिया में आतंकवाद का उधे होता है आईसिस का उधे होता है यहाँ पे सीरिया लोगों को भगा भगा के मारा गया जान से तब हम यह देखते हैं कि लोग इनके सामने खड़े हो गए अमेरिका ने सपोर्ट किया ब्रिटेन ने सपोर्ट किया और कुछ बड़े बहादुर लड़ा के इन आईसिस के सामने खड़े हो गए, डट के मुकाबला किया और इनको खदेडने में 2018 तक कामियाब हो गए, आईसिस को जड़ से उखार के फेक दिया हाला कि जड़ से उखार के कहना सही नहीं होगा, क्योंकि अभी भी आईसिस के जो आतंकी हैं, वो छुपे हुए हैं और बहुत सारे कबजे में हैं ये सब हुआ सीरिया में, लेकिन ये किस ने किया, जिसने आईसिस को हराया, वो कौन थे, वो थे कुर्द कुर्द, ये कुर्दिस्तान जो अलग देश की मांग कर रहे हैं, ये कुर्द लोग थे, जिनों ने इस आईसिस को हराया, और इन कुर्द की मदद की थी, ध्यान से सुनियेगा, अमेरिका ने, ब्रिटेन ने, अमेरिका ब्रिटेन ने, अमेरिका ब्रिटेन ने, अमेरिका शुरू हो जाती है देखिए दोस्तों ऐसा है ना कि अगर आप पूरी दुनिया को देखे तो दो चीजों की वज़े से युद्ध होता है पहली क्या है जमीन का विवाद जमीन की विवाद की वज़े से हजारों सालों से जगड़े चलते है चले आ रहे हैं ठीक है दूसरा मैजॉरिटी वर्सिस माइनॉरिटी एक जो ग्रुप मैजॉरिटी में है और एक जो ग्रुप माइनॉरिटी में है इन दोनों की वज़े से युद्ध होता है तो ये दो मू minority versus majority हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यह जो कुर्द है यह minority है ठीक है इनकी ethnicity है अलग-अलग देशों में फैले हुए है फिलाल आप यह map देख लीजिए यह Syrian यह जो आपको यह लगातार इन ISIS के खिलाफ लड़ती जा रही है और यह जिहादिस force है और जो Syrian rebels है मतलब वही ISIS यह देखिए कहां कितने कम जगां से कुड़के रह गए है ठीक है न और यह पूरा कुर्दिश यह जो area आप देख रहे है न यह पूरा कुर्दिश inhabited area है ठीक है यह चीज़ और Syria की army ने और America ने और Europe ने मिलके लड़ाई किया ISIS से और इन आतंकियों का खात्मा किया अब टर्की आने वाला है बीच में अब हम चलते हैं दोस्तों और पीछे अभी तक हम 2010 में गए अब हमको 1919 में जाना होगा और लंबा flashback World War I यह देख लीजे दोस्तों यह है कुर्द inhabited area बहुत सालों से यह जो कुर्द लोग हैं जो की minority में हैं यह अलग देश की मांग कर रही हैं यह कुर्द हैं कौन यह कुर्द वो लोग हैं जो बंजारे थे जो नोमाड्स थे 1919 से पहले नोमाड्स थे हाला कि यह पूरा Middle East नोमाड्स था यह जो पूरा ट्रेड होता था यह जो नोमाड्स होते थे इनकी मदद करते थे ठीक है अरे बया इनी बंजारों ने इनी नोमाड्स ने तो पूरा पूरा एंपायर बना दिया था ना आप देख लीजे जो पूलियन एंपायर है चंगेज खान कौन था वो नोमाडी तो था ना तो नोमाडिक एंपायर से यहां पर बने हुए हैं क्या वो एक अलक टॉपिक है तो हम यहां पर देख रहे हैं कि कुर्दिश इनाबिटेट एरिया यह जो पूरा का पूरा एरिया है यह कुर्द लोग ठीक है ट्रीटी ओफ सेवरिस अब इस ट्रीटी के अंदर यह था कि यह जो कुर्द लोग थे ठीक है यह कुर्द लोग एक अलग देश की मांग कर रहे थे कि हमको एक अलग देश चाहिए हम ऐसे नहीं जी सकते तो यहां पर इनके लिए अलग देश और आटो नॉमी की बा पहला नहीं बलकि कुर्द को क्या किया गया इनको फैला दिया गया इनको भगा दिया गया तो यह जो कुर्द लोग थे पहले एक साथ थे अब क्या हुआ यह अलग अलग देशों में रहने लगे ठीक है ना यह जो कुर्द लोग थे कुछ लोग इराक में चले गए कुछ सीरिया में चले गए कुछ टर्की में टर्की की population 7 से 8 करोण है 8 करोण basically है 2017 की बात करें तो ये लगबग 8 करोण के करीब थी तो ये चीज आप समझ गए तो 8 करोण की population में 20% टर्की में जो 8 करोण की population उसमें 20% 10 से 20% कुर्द है minority में है अब टर्की 1919 से ये नहीं चाहता कि कुर्द को अलग अपना देश मिले या उनको autonomy मिले लेकिन 1970 में इराक ऐसा पहला देश बना जिन्होंने कुर्द को अपना area दे दिया तो इराक में आपको कुर्द लोगों का एक अपना area मिलेगा उनके पास autonomy है और ये 1970 में हुआ था फाइनली हम देखते हैं कि कुर्द स्तान छोटा सा कुर्द स्तान इराक में बना दिया गया था ठीक है हलाक ये पूरे area का मांग कर रहे हैं कुछ तर्की का कुछ सीरिया का कुछ इराक का ठीक है कुछ अर्मेनिया ये देख सकते हैं न ये सब जगा कुछ इरान का ये हर जगा कुर्द फैले हुए हैं लेकिन minority में हैं तो जब 1970 आता है इराक में इनको एक part of area दिया गया तो उसके बाद इनकी मांग जो है कुर्दिस्तान की वो और जादा तेज हो गई तर्की ये बिलकुल भी नहीं चाता था और वहां से तर्की और इन कुर्द लोगों की जो दुश्मनी है वो चलती आ रही है ये 1974 में हम देखते हैं कि तर्की वर्सेस कुर्द इनके conflict की early 1970s में शुरुआत हो जाती है और अभी तक इन दोनों के बीच में जो conflict है वो सुलजी नहीं है अब दोस्तो ये तो हो गई flashback की बात 1991 में दोस्तो आपको बता दूँ अमेरिका और कुर्द की दोस्ती बहुत पहले से रही है ठीक है ना हम यहाँ पे देख रहे हैं कि आज अगर हम total कुर्द की बात करें तो धाई करोन से तीन करोन के बीच में ये कुर्द population है और ये फै सीरिया में आर्मेनिया में ये हर जगह आपको मिलेंगे लेकिन सब जगह वही मैने बताया ना कि माइनॉरिटी में हैं इराग में 7-10% है सीरिया में भी बहुत ही कम है तरकी में 10-20% है तो ये फैले हूँ है ये एक नहीं है इनकी यही मांग है जैसे कि यहूदियों ने ज् ऐसे ही कुर्दिस्तान बना लो, सारे कुर्देक साथ आ जाएंगे, अमेरिका का सपोर्ट बहुत ज़्यादा जरूरी है, 1991 में दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ, कि जब गल्फ वार हुआ था, जब एराक ने कुवेत पे हमला किया था, तो United Nations की पूरी फौज तयार हो ग सद्दान था, in fact सद्दाम हुसेन के खिलाफ ये कुर्द लोग सबसे पहले खड़े हो गए थे, कि यह जो डिक्टेटर है, इसको हम यहाँ पे नहीं आने देंगे, क्योंकि भाईया मैंने आपको अभी बताया ना, कि एराक में छोटा सा पार्ट कुर्द लोगों को दे दि कि हम इराक में इन्वेड करेंगे और सद्दाम हुसेन को ढूंडेंगे, तब यहाँ पे कुर्द लोगों ने अमेरिका का बहुत साथ दिया था, तो कुर्द और अमेरिका की दोस्ती बहुत पुरानी हैं, हाला कि जो तर्की है, इनको माउंटेन टर्क्स कहता है, ठीक है न अभी तक जो चल रही है, इसमें हजारों हजारों लोगों की जान गई है, बहुत ही जादा दिक्कत हो गई है, इसमें काफी सिविलियन्स मारे गए हैं, अभी बीस से तीस लाग, दस से बीस लाग जो सीरियन रिफ्यूजीज हैं, उनको ठिकाना नहीं है रहने का, आइसिस तो टर्की क्या चाहता है टर्की कभी नहीं चाहेगा कि कुर्द लोगों को एक अलग देश मिले या फिर वो अलग हूँ ठीक है यहाँ पे अमेरिका कुर्द को सपोर्ट कर रहा था अभी तक कुर्द के साथ अमेरिका था अब दोस्तों कुर्द के साथ अमेरिका कैसे था दे protection unit है जिसको YPGM बोला जाता है YPG प्लस अरब ने support किया यहां पर पूरी तरीके से अामेरिका ने support किया अमेरिका की आर्मी गई अमेरिका के 1000-2000 है अमेरिका से 1000 worst isяться है अमेरिका ने इनको पूरी तठीके से support किया वेपन्स दिये यूरोक टी काफी countries गई ये मिलके बना SDF अब ये SDF क्या है Syrian Democratic Front और इसमें Syrian Government भी थी तो Syrian Democratic Forces या फिर Syrian Democratic Front तो ये जो Syrian Democratic Front था मिलके इसने आइसिस को हराया अब तरकी के पास जादा ताकत नहीं थी, क्यों तरकी के पास जादा ताकत नहीं थी, इसलिए तरकी के पास जादा ताकत नहीं थी, क्योंकि यहाँ पे अमेरिका का सपोर्ट है इन कुर्द लोगों को, और उपर से यहाँ पे सीरिया पे इन कुर्द लोगों ने कंट्रोल भ गया है और ये सीरिया पे जो कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं इनको हम कंट्रोल कर सकें यही हुआ दोस्तों अमेरिका के डॉनल्ड ट्रम्प ने हाथ खीच लिए दो स्टेटमेंट बड़े इंपोर्टेंट है एक तो उन्होंने बोला कि मिडल इस्ट में जाना अमेरिका कि सबसे बड़ी गल्ती थी हाला कि यह शच भी है उनकी बात लेकिन इस बार थो उन्होंने बिल्कुल सही किया है डॉनल्ड ट्रम्प जो सही होता उसको गलत कर देते हैं और जो गलत होता है उसको तो और गलत कर देते हैं तो यहाँ पे उनको इस समय सीरिया में अपनी तो डॉनल्ड ट्रंप ने क्या बोलना शुरू कर दिया है? है तरकी की forces बहुत जादा बड़ी है यहां पे कुर्द बहुत सारे आतंकवादी SDF के पास है, जेलों में बंद है और बहुत सारे आतंकवादी छुप गए हैं, समझ रहे हैं अगर यहाँ पे कुर्द हारते हैं, SDF हारती है, क्योंकि यहाँ पे दो वार है, एक तो तर्की से लड़ेगी SDF और दूसरा यह आतंकवादियों से हैं, तो हमारी तो बल्ले बल्ले ना, हम तो इनको भगा भगा के मारेंगे, और जो आइसिस डूब गया था, वो दुबारा उदय होगा अब, अगर अमेरिका और यूरोप ने बहुत तगले से SDF को सपोर्ट नहीं किया, तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, यह एक humanitarian crisis है, और टर्की ने तो अभी इसी हफते, मतलब बीते दिन से ही, अपनी कारवाई शुरू कर दी है, अब SDF को धोका मिला है यहाँ पे, अमेरिका से सीधा, अमेरिका के दो statement पहला, अच्छा, हाँ, जो Donald Trump ने बोला कि Middle East में जाना हमारी सबसे बड़ी गलती थी, दूसरा उन्होंने यह बोला कि जब situation बहुत खराब होगी, तब हम करवाई करेंगे, क्या बात है, वेट कर रहे है, मुझे लग रहा है, Donald Trump की यहाँ पे लाखो लाखो लोग मरे, तब हम करवाई करेंगे, यह तो इतना ज़ादा irresponsible stand है, अमेरिका का, Donald Trump का कि समझी नहीं आता है, फस अब इनको एक boost मिल गया है, इनको क्या है, इधर कुर्द गए, इधर हम अपना सर उठाएंगे, अमेरिका है नहीं, यूरोप है नहीं, हम तो आ जाएंगे यहाँ पे, और तर्की भी एक तरीके से इसको support कर रहा है, हलाकि तर्की का हमेशा से stance एक अलगी रहा है, ठीक है, तर्की भी इसको support कर रहा है, Erdogan बोल रहे हैं कि यहाँ पे जो हमारे पास Syria के लोग हैं, जो ISIS और इनकी लड़ाई चल रहे थी, उस समय जो लोग border cross करके हमारे पास आयते हम उसको वापस रिलोकेट करेंगे, हम कोई कारवाई थोड़ी ना कर रहे हैं, और आप विश्वास नहीं करेंगे, तर्की कतले हम कर रहा है, और आपको पता है इसका नाम क्या दिया है, तर्की ने Operation Peace Ring, तो Operation Peace मतलब अमन चैन लाने के लिए हम Operation कर रहे हैं, एक तरफ कतले हम चल रहा है, तर्की अमन की बात कर रहा है, तो यह आप देख लीजे, Hypocrisy Attics Peak, तो अब हम आगे क्या होता है, फिलाल यहां पे जो SDF है, Syrian Democratic Forces है, इनका तो यही कहना है, कि हमको तो धोका मिला है, और अमेरिका हमको बीच रास्ते में छोड़के चला गया, हमने इतनी मेहनत से इन लोगों को हराया, आतंकियों को हराया, और उसका सिला हमको यह मिला, और बहुत बुर उसका दुबारा से सर उठता है, तो definitely दोस्तों यह जो आतंकवादी है, यह जो जिहादिस्ट है, यह फैलेंगे, यह पूरी दुनिया में फैलेंगे, और आपको याद होगा दोस्तों, 2010 के बाद से जब ISIS का उदय हुआ, तो दुनिया भर में अटाक हो रहे थे, दुनिया नाम एक्चुली सोवियत पर ही अटक जाता है, रशिया जो है, वो जो अमेरिका करेगा, उसके खिलाफ जाएगा, तो यहाँ पर रशिया का तो कोई खास सपोर्ट है नहीं, लेगिन अगर अमेरिका ने हाथ खीच लिया, तो बहुत बड़ी प्रॉबलम हो सकती है, देखे से आगे क्या होता है, होच रहिए पर तरे, दिसे सिद्धान तक नहीं होतरी, साइनिंग ओफ